हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों, आज मैं आप लोगों को Morning Walk पर Ten lines बताने जा रहा हूं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। आप लोगों को रटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा और इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी Morning Walk पर Ten lines लिख सकते हैं। तो आप लोग सभी इस वीडियो में बने रहिए और कृपया धैर्यपूर्वक पेशेंटली इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। सुबह में टहलना एक अच्छी आदत है। सुबह में टहलना यानी कि Morning Walk एक अच्छी आदत है, इज़ अ गुड हैबिट। तो यहाँ पर लिखेंगे Morning Walk is a good habit. और याद रखेंगे कि हैबिट में सिंगल बी होता है। कई बार हमारी हैबिट हो जाती है कि हम हैबिट में डबल बी का यूज कर लेते हैं। Morning walk is a good habit. यह हमें सवेरे उठने वाला बनाता है। तो यह किस टेंस में है? Simple present tense. सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब, इसमें एस या ई एस लग सकता है, और फिर ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? यह। और यह की इंग्लिश क्या होती है? इट। ही सी इट और कोई नाम यानी कि एक नाम, हमेशा थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होता है और वर्ब में एस या ई एस ऐड करते हैं। तो यहाँ पर वर्ब क्या है? बनाना यानी कि मेक। तो यहाँ पर मेक्स हो जाएगा क्योंकि it third person singular number है। सबसे पहले लिखेंगे यह हमें बनाता है, हमें के लिए लिखेंगे अस। इट मेक्स अस सवेरे उठने वाला यानी कि early risers. It makes us early risers. सुबह की हवा ताज़ा, ठंडा और सुहावना होता है। ताज़ा यानी कि फ्रेश, ठंडा यानी कि कूल, सुहावना यानी कि प्लेजेंट होता है। इसके लिए आप ईज का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे morning air is fresh, cool and pleasant.
Morning air is fresh, cool and pleasant. यह एक इंसान को दिन भर फिट और फ्रेश रखता है। तो दोस्तों यह भी है सिंपल प्रेजेंट टेंस, यानी कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब, इसमें एस या ई एस ऐड करना पड़ सकता है, फिर ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? यह, यानी कि इट, और इसके साथ हमेशा ही वर्ब में एस या ई एस ऐड करते हैं। और यहाँ पर वर्ब क्या है? रखना, यानी कि कीप। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? It keeps. तो यहाँ पर लिखेंगे it keeps, यह रखता है एक इंसान को, a man fit and fresh, दिन भर all day. It keeps a man fit and fresh all day. सुबह का टहलना व्यायाम का सबसे अच्छा रूप है, यानी कि कसरत करने का सबसे अच्छा फॉर्म है, रूप है। सुबह का टहलना यानी कि Morning Walk, ये क्या है? Subject. Is the best form, किस चीज का? व्यायाम का, of exercise. Morning walk is the best form of exercise. यह सभी लोगों के लिए उपयुक्त है, यानी कि सुटेबल है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं it is suitable for all. It is suitable for all. यह बिना किसी यंत्र, सुझाव या संस्थान के किया जा सकता है। किया जा सकता है यानी कि यह पैसिव वॉइस में है, इसमें can be plus verb three का यूज करेंगे। करना के लिए यहाँ पर कैरी आउट का आप यूज कर सकते हैं, कैरी आउट। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं इट कैन बी डन या फिर carried out without any instrument, instruction और इंस्टीट्यूशन।
It can be carried out without any instrument, instruction or institution. सुबह टहलने वाले प्रकृति की सुंदरता का आनंद भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? सुबह टहलने वाले, यानी कि द Morning Walker आनंद ले सकते हैं, कैन ऑल्सो इंजॉय प्रकृति की सुंदरता का, the beauties of nature. The morning walker can also enjoy the beauties of nature. सूरज की पहली किरणें सेहत के लिए अच्छी होती है। तो यहाँ पर लिखेंगे the first rays of the sun is good for health. The first rays of the sun is good for health. इसलिए हमें सुबह में टहलने की आदत जरूर होनी चाहिए। जरूर होना यानी कि मस्ट। तो यहाँ पर लिखेंगे so we must have the habit of walking in the morning. So we must have the habit of walking in the morning. I hope dear students and friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। All right dear students and friends, thanks for watching. Have a great day.